Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान जेंट्स sweater का पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप बॉर्डर के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा आप इस पैटर्न को ladies sweater, girl sweater, baby sweater आदि में अप्लाई कर सकते हैं। बनके बहुत ही सुंदर हमारा ये पैटर्न आ जाता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने थ्री के मल्टीपल में फंदे डालने हैं और प्लस थ्री फंदे एक्स्ट्रा डालेंगे। फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। video आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और video को लाइक करना न भूलें। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। पहला फंदा उतार लेना है, धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, एक फंदा उल्टा बुना, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदे एक साथ बुनने हैं और दो फंदे बना लेने। तो देखिए ये एक फंदा बन गया और इन दोनों फंदों को स्लिप करेंगे। फिर देखिए ये दो फंदों में से देखिए जो पहला फंदा है इसको एक बार ऐसे लेफ्ट नीडल से उठाएंगे और एक बार और बुन लेंगे ऐसे। ये देखिए, तो देखिए ये दो फंदों से हमारे दो फंदे बन गए। फिर देखिए धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे। ये देखिए दो फंदों को एक साथ बुनेंगे और दो फंदे बना लेंगे। ये देखिए ये दो फंदों को हमने एक फंदा बनाने के बाद ऐसे स्लिप करना है। फिर पहला वाला फंदा ऐसे उठा लेंगे और इस फंदे को एक बार और बुन लेंगे ऐसे। ये देखिए, फिर धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, फिर दो फंदों को एक साथ बुनेंगे और दो फंदे बनाने हैं। तो देखिए एक फंदा बन गया और एक बार इन दो फंदों को ऐसे स्लिप करेंगे। फिर इनमें से पहला वाला फंदा उठाएंगे और इस फंदे को एक बार और बुन लेंगे ऐसे। ये देखिए, फिर धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। फिर देखिए ये दो फंदे एक साथ बुनने हैं और दो फंदे बना लेने, एक हो गया। ऐसे दोनों फंदों को स्लिप करेंगे। फिर इनमें से देखिए ये पहला वाला फंदा उठाएंगे और फिर एक बार बुन लेंगे ऐसे। ये देखिए, फिर धागा अपनी साइड लास्ट में एक फंदा उल्टा आ जाएगा और लास्ट का फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे। अब देखिए दो फंदे सीधे बुनेंगे, ये देखिए, एक फंदा सीधा, फिर नेक्स्ट फंदा भी हमने ऐसे सीधा बुन लेना है बैक साइड की तरफ से। फिर धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा हम बिना बुने उतार लेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे आएंगे, एक दो। फिर धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतार लेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे आ जाएंगे। फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा हमने बिना बुने उतारना है, फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बुन लेंगे ऐसे। फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, फिर धागा पीछे, फिर एक फंदा सीधा आ जाएगा और लास्ट का फंदा उल्टा आ जाएगा। तो देखिए बैक साइड से हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो, अब थर्ड रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। तो देखिए यहाँ पे रिपीट रो, थर्ड रो को हमने फर्स्ट रो की तरफ बुनना है। तो देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे कर लेंगे। अब नेक्स्ट हमने दो फंदों को एक साथ बुनना है। तो देखिए ऐसे दो फंदों को एक साथ बुनेंगे और दो फंदे बना लेंगे। तो देखिए एक फंदा हो गया, फिर इन दो फंदों को स्लिप करेंगे और फिर एक पहला वाला फंदा उठा लेंगे और इस फंदे को एक बार और बुन लेंगे। ये देखिए फिर धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। नेक्स्ट देखिए हमने दो फंदों को एक साथ बुनना है और दो फंदे बना लेना है। तो एक फंदा हो गया, फिर दोनों फंदों को ऐसे स्लिप करेंगे, फिर पहला वाला फंदा उठाएंगे और एक बार और बुन लेंगे। तो देखिए दो फंदों से हमारे दो फंदे आ गए। फिर धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। फिर देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदों को एक साथ बुनना है, फिर दो फंदों से हमें दो फंदे बना लेने हैं। ये देखिए एक फंदा उल्टा। नेक्स्ट देखिए हमने दो फंदे एक साथ बुनने हैं और इनसे दो फंदे बना लेने हैं। ये देखिए लास्ट में देखिए एक फंदा उल्टा आ जाएगा, धागा पीछे, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी थर्ड रो कंप्लीट हो गई। थर्ड रो में हमारा पैटर्न रिपीट हो रहा था। अब देखिए बैक साइड से जो फोर्थ रो आएगी उसको हमने सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। इस तरह हम अपने पैटर्न को रिपीट करते जाएंगे और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा video पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.